हिंद, मेरा नाम है AMAN VOHRA. सो फ्रेंड्स, आज हम टॉपिक करेंगे उसका नाम है ANDRAGOGY. तो देखिए, इससे पहले मैंने पैडागॉगी किया था, तो यानी कि शिक्षा शास्त्र। आज हम करेंगे ANDRAGOGY. तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये बिल्कुल न्यू वीडियोस है, ठीक है। न्यू सिलेबस, न्यू वीडियोस और न्यू कोर्स, ये पूरा न्यू कोर्स है। आप इसे लिखिए, साथ साथ लिखते जाइए, आपकी फ्री में तैयारी हो जाएगी। तो देखिए, जो हमारे पेड स्टूडेंट हैं, यानी कि जिन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लिया है, तो उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, उनको ये PDF notes मिल जाएगा। अगर आपको इसका PDF note चाहिए, पूरा प्रॉपर क्लास चाहिए with PDF notes, weekly test, सब कुछ आपको चाहिए और 40 क्वेश्चन आपको 50 में से चाहिए एग्जाम में करेक्ट, तो आप ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करिए। यहाँ पे आपको डेली वीडियो PDF मिलेगा। आपको हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप करना है 9888523440। सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अगर बिल्कुल फ्री करना है तो वीडियो देखिए, लिखते जाइए, आपकी इसमें भी तैयारी हो जाएगी। सो फ्रेंड्स देखिए, ANDRAGOgy का मतलब क्या है? तो देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था, ANDRAGOgy का मतलब होता है कि बड़े बच्चों को पढ़ाना। पैडागोगी का मतलब क्या था कि छोटे बच्चों को पढ़ाना, जो एक टीचर पढ़ाते हैं। ANDRAGOgy मतलब होता है कि बड़े बच्चों को पढ़ाना, तो वो होती है ANDRAGOgy. तो देखिए, मैल्कम शेफर्ड, ठीक है, नोल्स, मैल्कम शेफर्ड नोल्स, या कई बार देखिए मैल्कम नोल्स आ जाता है ओनली। ये इनका था जन्म 1913 से 1997 तक। एक अमेरिकी शिक्षक थे जो अच्छी तरह से वयस्क शिक्षा के पर्याय के रूप में ANDRAGOgy शब्द के उपयोग के लिए जाने जाते थे। मैल्कम नॉल्स के अनुसार ANDRAGOgy वयस्क सीखने की कला और विज्ञान है। इस प्रकार ANDRAGOgy किसी भी वयस्क सीखने के रूप में संदर्भित करता है। तो देखिए, यहाँ पे क्या है कि जो ANDRAGOgy शब्द का मतलब क्या है कि वयस्क सीखने की कला, यानी कि ये कला और विज्ञान है इनकी, जहाँ पे बड़े बच्चों को पढ़ाया जाता है। अब देखिए, पैडागोगी जो था वो उसका मतलब क्या था कि छोटे बच्चों को पढ़ाना, जब स्कूल में छोटे बच्चों को टीचर पढ़ाते हैं। लेकिन ANDRAGOgy क्या है कि जब बड़े बच्चों को पढ़ाया जाता है, या बड़े बच्चे इसमें देखिए खुद भी पढ़ते हैं। अब देखिए, आप जैसे आप ugc net की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप कोचिंग लेते हैं या कोचिंग नहीं लेते तो आप किस में आएंगे? ANDRAGOgy में आएंगे, ठीक है, जब बड़े बच्चों को पढ़ाया जाता है। देखिए, एंड्रा मतलब एडल्ट। सो देखिए, शब्द और शब्द शास्त्र शब्द पदावली के समान माना जा सकता है। ग्रीक में ANDRAGOgy का अर्थ है शिक्षा शास्त्र की तुलना में मानव अग्रणी, जिसका ग्रीक में अर्थ होता है बाल अग्रणी, ठीक है। उसके बाद हालांकि यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि शैक्षणिक शब्द प्राचीन यूनानी काल से इस्तेमाल किया गया है, जबकि अलेक्जेंडर कप जर्मन शिक्षक ने पहली बार 1833 में शब्द और धर्मशास्त्र का उपयोग किया। तो देखिए, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, आपको ये करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपल सा ये याद रखिए कि जो ANDRAGOgy जो है उसका मतलब होता है बड़े बच्चों को पढ़ाना। ये कॉन्सेप्ट किसका था? मैल्कम शेफर्ड नॉल्स का।
सो देखिए इसमें आएगा अडल्ट लर्निंग, यानी कि जब देखिए बड़े बच्चों को पढ़ाया जाता है तो ऑब्वियसली बात है कि हम बात करेंगे अडल्ट लर्निंग के बारे में, यानी कि वयस्क अधिगम, वयस्क अपेक्षाएं, अडल्ट लर्निंग और अडल्ट एक्सपेक्टेशन। जो आपका देखिए ugc net का यूनिट 1 है उसमें आप अडल्ट लर्निंग देखेंगे तो आपको इसमें समझ में आ जाएगा। तो ये आपके बिल्कुल अकॉर्डिंग टू सिलेबस है, आपको इसमें पूरा अच्छे से करवाया जाएगा। मैं आपको यहाँ पे ऐसे नोट्स यहाँ पे आपको मैं करवा रहा हूँ। आप अगर आपके पास कोई भी वर्ल्ड बेस्ट बुक भी है paper 1 की, वो साथ में रख लीजिए, आपको खुद ही ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखेगा। देखिए ऐसे नोट्स आपको किसी भी बुक में मिलेंगे नहीं। सो इसे आप ध्यान से करेंगे तो आपको पहली ही बार में नेट क्वालिफाई हो जाएगा, JRF qualify हो जाएगा, 40+ क्वेश्चन निकलेंगे 50 में से। सो देखिए वयस्क अधिगम यानी कि अडल्ट लर्निंग में क्या है कि वयस्क शिक्षार्थियों के 5 मान यानी कि Knowles 5 assumption of adult learners. अब देखिए जो नॉल्स है उन्होंने वयस्क शिक्षार्थी यानी कि जो वयस्क अधिगम करता है यानी कि अडल्ट लर्नर है, उनके 5 मान दिए, इनके 5 अजम्पशन दिए हैं यहाँ पे। तो देखिए 1980 में नॉल्स ने वयस्क शिक्षार्थियों या अधिगमकर्ताओं की विशेषताओं के बारे में 4 धारणाएं बनाई जो कि बाल शिक्षा शास्त्र के बारे में मान्यताओं से भिन्न है। 1984 में यानी कि देखिए जब 1980 में उन्होंने 4 धारणाएं बनाई, उसके बाद क्या किया उन्होंने 1984 में यानी कि तकरीबन 4 साल बाद 5वीं धारणा को जोड़ा। यानी कि पहले क्या था, ये 4 धारणाएं थी, लेकिन बाद में क्या था, 4 साल के बाद 5वीं धारणा को भी जोड़ दिया। सो देखिए क्या है, देखिए सबसे पहले क्या है कि स्वयं संकल्पना, सेल्फ कॉन्सेप्ट, यानी कि देखिए जब भी जो अधिगम करता है यानी कि जो वयस्क है यानी कि जो अडल्ट है वो स्वयं संकल्पना से यानी कि सेल्फ कंसेप्ट से सीखते हैं। देखिए जैसे कि एक व्यक्ति अपनी आत्म अवधारणा परिपक्व करता है और वह एक आश्रित व्यक्तित्व होने की दिशा में एक से एक स्वयं निर्देशित मानव होने की ओर बढ़ता है। देखिए यहाँ पे क्या है, स्व संकल्पना से आपका देखिए जैसे मान लीजिए आपको जैसे बड़े बच्चे हैं तो उनको संकल्प लेना पड़ता है ना कि उन्हें खुद से क्या पढ़ना है। जैसे आप कहते हैं मैं ugc net की तैयारी करूंगा, मैं खुद से नोट्स बनाऊंगा, तो आप उससे तैयारी करते हैं ना। सेल्फ कॉन्सेप्ट मतलब कि आप खुद से जब तैयारी करते हैं वो। वयस्क सीखने का अनुभव, देखिए अडल्ट लर्नर एक्सपीरियंस क्या है इसमें, एक व्यक्ति के रूप में वह परिपक्व होता है, वह अनुभव के बढ़ते भंडार को जमा करता है और सीखने के लिए एक बढ़ता संसाधन बन जाता है। देखिए वयस्क सीखने का अनुभव क्या है। अब देखिए जैसे बड़े बच्चे हैं, जैसे आप हैं, जैसे मान लीजिए कि आप कुछ भी चीज़ पढ़ते हैं तो आपके अंदर क्या है, परिपक्वता आ जाती है, आपके अंदर क्या है, एक्सपीरियंस आ जाता है, आपके अंदर अनुभव आ जाता है। यानी कि जो भी आपने चीज़ पढ़ी हुई है वो आपके अंदर क्या है, जमा होती रहती है। तो इससे क्या है, आपको क्या है, एक्सपीरियंस आ जाएगा। जैसे मान लीजिए आपने देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, अब आप देखिए PhD कर रहे हैं, मान लीजिए आपने PhD कर लिया, उसके बाद क्या है, आपको PhD का एक्सपीरियंस आ गया है ना। तो अगर मान लीजिए कोई आपका भाई बहन या आपका दोस्त या कोई भी पीएचडी करता है तो वो आपसे हेल्प लेता है, सहायता लेता है, तो आप उसे पीएचडी के बारे में बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए आपके पास अनुभव है। अब देखिए जैसे आप ugc net की तैयारी करते हैं तो कई क्या करते हैं कि अपने स्कूल के टीचर से पूछते हैं, सॉरी कॉलेज के टीचर से, यूनिवर्सिटी के टीचर से पूछते हैं, बताइए कि कैसे तैयारी करें, कैसे कौन सी बुक्स पढ़ें। तो वो क्यों पूछते हैं? क्योंकि देखिए जो टीचर है वो क्या है, वो वेल एक्सपीरियंस है, उनके पास अनुभव है। इसलिए जानने के लिए तत्परता। अब देखिए रेडीनेस टू लर्न। अब देखिए होता क्या है कि जैसे कि एक व्यक्ति सीखने के लिए अपनी तत्परता को परिपक्व करता है, वह अपनी सामाजिक भूमिकाओं के विकास कार्यों के लिए उन्मुख हो जाता है। देखिए यहाँ पे क्या है, जानने के लिए तत्परता क्या है कि जो वयस्क होते हैं वो हमेशा ही जानने के लिए तत्पर रहते हैं। जैसे मान लीजिए आप हैं, आप ugc net की तैयारी करते हैं या किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो आप ऐसे तैयारी करना चाहते हैं कि आपको हर चीज़ पता हो, आपके लिए हर चीज़ आसान हो, है ना। तो वो क्या है, जानने के लिए तत्परता। आप हमेशा ही हर एक चीज़ को करने के लिए तैयार रहते हैं। अधिगम के लिए दिशा निर्देश। अब देखिए ओरिएंटेशन टू लर्निंग। जैसा कि एक व्यक्ति अपने समय के दृष्टिकोण को ज्ञान में बदलता है, परिणाम स्वरूप उसके उन्मुखीकरण सीखने की ओर से विषय केंद्रितता से एक समस्या केंद्रितता की ओर जाता है। अब देखिए जैसे दिशा निर्देश क्या है, देखिए इसमें जैसे मान लीजिए कि आप कुछ भी पढ़ते हैं तो क्या है, आप पहले विषय के ऊपर केंद्रित करते हैं ना, विषय केंद्रित होता है ना। जैसे आप उसे पढ़ते जाते हैं आपके सामने समस्या आती रहती है, फिर आप उसे समस्या को हल करते हैं। तो इसमें क्या है कि आपको पढ़ते पढ़ते पता लगता है कि कौन सी चीज़ आपके लिए सही है, कौन सी चीज़ आपके लिए सही नहीं है, और क्या उसमें समस्या है, कैसे उसे समाधान करना है, कैसे उसे सॉल्व करना है। वो आता है अध्ययन के लिए दिशा निर्देश या ओरिएंटेशन ऑफ लर्निंग में। यानी कि जो भी चीज़ आपके लिए अच्छी है क्या नहीं है, तो वो आप इसमें देखते हैं। जानने के लिए प्रेरणा, इनकी मोटिवेशन टू लर्न। जैसा कि एक व्यक्ति सीखने की प्रेरणा को परिपक्व करता है वह आंतरिक। अब देखिए जैसे यहाँ पे क्या है कि आप हमेशा ही हर एक चीज़ को जानने के लिए प्रेरित होते हैं, मोटिवेट होते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है कि जो भी सीखने की प्रेरणा है यहाँ पे परिपक्व होती है आंतरिक रूप से, यानी कि आपको अंदर से आभास हो जाता है, अंदर से आपको मोटिवेशन मिलती है कि आप कैसे क्या करें, है ना। जैसे मान लीजिए कि आपने ugc net की तैयारी करनी है, अभी आपने तैयारी स्टार्ट नहीं की है, या आपने 2-3 बार एग्जाम दे दिया लेकिन आपको क्वालिफाई नहीं हुआ, तो होगा क्या कि जब आप देखेंगे किसी का इंटरव्यू कि उसने पहले ही बार क्वालिफाई कर लिया, उसने ये नोट्स फॉलो की, उसने वो नोट्स फॉलो की, उससे क्या है आपको मोटिवेशन आएगा अंदर से कि हाँ मैं ये एग्ज़ाम कर लूँ। तो वो है जानने के लिए प्रेरणा। तो ये देखिए 5 इसके मान है, संकल्प है जो हमने किए हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि नॉल्स ने 4 प्रिंसिपल दिए हैं, सिद्धांत। अब देखिए 5 मान थे, यानी कि 5 अजम्पशन थी, लेकिन देखिए ANDRAGOGY के यहाँ पे 4 सिद्धांत भी हैं, 4 प्रिंसिपल भी हैं ANDRAGOGY के। तो वो कौन से हैं, देखिए 1984 में नॉल्स ने 4 सिद्धांत सुझाए जो वयस्क सीखने पर लागू होते हैं। देखिए 1980 में दिखाए थे इन्होंने। तो देखिए पहला क्या है सिद्धांत, ठीक है, या पहला यहाँ पे देखिए क्या है कि पहला प्रिंसिपल यहाँ पे क्या है, इससे पहले हमने मानता की है ना, यहाँ पे हम सिद्धांत करेंगे। अब देखिए वयस्कों को उनके निर्देश की योजना और मूल्यांकन में शामिल होना चाहिए। अब देखिए पहली बात क्या है, जो वयस्क हैं, इनकी जो बड़े बच्चे हैं, उनको क्या है कि जो उनका निर्देश की योजना है, यानी कि जो उनका देखिए उन्हें क्या करना है, उनका मूल्यांकन क्या है, यानी कि वो कैसे पढ़ते हैं, किस हिसाब से पढ़ते हैं, कौन सी तैयारी करते हैं, और मूल्यांकन मतलब कि वो कितना पढ़ते हैं, उन्होंने जो पढ़ा वो उनके कितने काम का है, उसे सब कुछ पता होना चाहिए। जैसे यानी कि आप तैयारी करते हैं, आपको पता होना चाहिए आपका सिलेबस क्या है, आपको ugc net देना है, आपको कौन सा एग्ज़ाम देना है, तो आप सही गाइडेंस आपको मिल रही है कि नहीं, ये सब कुछ इसमें शामिल है। अनुभव यानी कि गलतियों सहित, देखिए अनुभव कैसे आता है, हमेशा गलतियों से आता है। अनुभव सीखने की गतिविधियों के लिए आधार प्रदान करता है। यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है कि जो अनुभव है वो क्या करता है कि जो सीखने की हमारी गतिविधियां हैं उसे आधार प्रदान करता है, यानी कि उसे बेस देता है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए कि आपका अनुभव कैसे आएगा, गलतियों से। जैसे मान लीजिए आपने तैयारी की, आपने ये सोचा कि 50 क्वेश्चन आते हैं और मैं मैथ, रीजनिंग और डाटा इंटरप्रिटेशन को छोड़ देता हूँ या छोड़ देती हूँ, तो 35 जो क्वेश्चन का आप एग्ज़ाम तैयार करके गए, लेकिन हुआ क्या, एग्ज़ाम आपका क्वालिफाई हुआ नहीं। तो आपको अगली बार ये अनुभव हुआ कि मैंने यहाँ पे गलती की थी, मेरे को पूरा एग्ज़ाम करना चाहिए था, इसलिए मैं अब अगली बार से ऐसा नहीं करूँगा या नहीं करूँगी, मैं पूरे क्वेश्चन करके जाऊँगी। अब देखिए यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है, तो कई बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन फिर भी छोड़ देते हैं। तो आप यहाँ पे गलती करते हैं, तो आपका अनुभव होगा कि नेगेटिव मार्किंग है नहीं, आप पूरे क्वेश्चन को कर देते हैं, तो उससे क्या होगा कि आपका अनुभव आ जाएगा कि हाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है, हमें पूरा ही करना है। तो ये क्या है, आपको यहाँ पे सीखने के लिए आधार प्रदान होता है। वयस्क उन विषयों को सीखने में सबसे अधिक रुचि रखता है जिनका व्यक्तिगत जीवन में तत्काल प्रासंगिकता और प्रभाव होता है। देखिए यहाँ पे क्या है कि जो वयस्क हैं उन विषयों को सीखने में सबसे अधिक रुचि रखते हैं, यानी कि वो सबसे अधिक वो चीज़ को सीखते हैं जिनका व्यक्तिगत जीवन में तत्काल प्रभाव होता है। यानी कि देखिए जो प्रासंगिकता होती है, यानी कि जो आपका जो जीवन है, जो आपकी लाइफ है, जो आपका जीवन का नज़रिया है, आप उस चीज़ को, टॉपिक को पहले पकड़ेंगे जो प्रभावी है, है ना, वो जो आपके काम का है, जो आपके जीवन में काम आने वाला है या आ रहा है, आप उसे सबसे पहले करने की कोशिश करेंगे। सामग्री उन्मुख होने के बजाय वयस्क शिक्षण समस्या केंद्रित है। अब देखिए जो समस्या जो सामग्री है उन्मुख है, यानी कि यहाँ पे क्या है कि जो आपका जो आपकी जो वयस्क शिक्षण है वो क्या है, समस्या केंद्रित। यानी कि जब भी आप कोई चीज़ पढ़ते हैं तो आपके सामने बहुत सारी समस्या आती हैं, तो आपका काम क्या है, उस समस्या को दूर करना, उस समस्या का हल करना। तो देखिए जैसे जैसे आप करते जाएंगे आपको क्या है, अनुभव आता जाएगा और आपको चीज़ें आसान लगने लगेंगी। तो ये है इसके चार सिद्धांत। तो अब हम बात करेंगे यहाँ पे देखिए, जैसे हमने पिछले लेक्चर में किया था पैडागोगी और इसमें कर रहे हैं हम ANDRAGOGY, तो इसमें देखिए अंतर क्या है, यहाँ पे आपको फिर भी एक बार हाईलाइट कर देता हूँ। तो देखिए है क्या यहाँ पे, यहाँ पे है पैडागोगी, यहाँ पे है ANDRAGOGY, यानी कि शैक्षणिक दृष्टिकोण, ANDRAGOGY दृष्टिकोण। देखिए शिक्षार्थी शिक्षक पर निर्भर करते हैं, शिक्षक वह जो प्रगति का मूल्यांकन करता है और जो सिखाया जाता है उसकी पूरी जिम्मेदारी लेता है। देखिए पैडागोगी में क्या था कि जब बच्चे शिक्षक से पढ़ते हैं स्कूल में, तो उसमें क्या है कि बच्चे जो हैं, जो विद्यार्थी हैं या शिक्षार्थी हैं, वो क्या करते हैं कि वो शिक्षक के ऊपर डिपेंड है, शिक्षक के ऊपर निर्भर है। तो जो शिक्षक उन्हें पढ़ाते हैं वो उनको पढ़ना पड़ता है, और शिक्षक क्या करते हैं कि जो उनका मूल्यांकन करते हैं, यानी कि बच्चे कैसे सीखते हैं, कितना सीखते हैं, उनका मूल्यांकन क्या करते हैं वो शिक्षक करते हैं। यहाँ पे क्या है कि जो शिक्षक उन्हें सिखाएंगे वो उनकी पूरी जिम्मेदारी लेते हैं, इनकी पूरी तरह से यहाँ पे शिक्षक के ऊपर बच्चे डिपेंड है, निर्भर है। लेकिन ANDRAGOGY में दूसरी तरफ क्या है, शिक्षक पर विद्यार्थी डिपेंड नहीं है, वो स्वयं पर डिपेंड है। यानी कि देखिए कि जब आप स्कूल में पढ़ते हैं तो आपको टीचर के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है, लेकिन जब आप ugc net की तैयारी कर रहे हैं तो आपके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप कोचिंग लें, स्कूल में जाएं, कहीं पे जाएं, है ना। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपका कुछ भी ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको सिंपल सा क्या है कि आप खुद से पढ़ सकते हैं, है ना, आपको खुद से तैयारी कर सकते हैं, आप खुद से पढ़ सकते हैं, तो आप स्वयं पर निर्भर हैं। यहाँ पे पैडागोगी में क्या है कि शिक्षक पर निर्भर है, यहाँ पे क्या है ANDRAGOGY में आप स्वयं पर निर्भर हैं। शिक्षार्थी जीवन के छोटे अनुभव के साथ तालिका में आता है। बच्चों का दिमाग एक खाली स्लेट की तरह होता है और शिक्षक सबसे प्रभावशाली होता है, क्योंकि शिक्षार्थी के साथियों के पास अनुभव की कमी है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो शिक्षार्थी है उसका दिमाग क्या है, खाली स्लेट की तरह है। अब जो उन्हें टीचर बताएंगे, शिक्षक बताएंगे, वो उसी को सीखेंगे। अब जो शिक्षार्थी है स्कूल में पढ़ते हैं, जो उनके साथी हैं, उनको भी इतनी नॉलेज नहीं है, तो चाहे शिक्षार्थी चाहे उनके साथी, उनको सारी चीज़ के लिए किसके ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है, निर्भर रहना पड़ता है शिक्षकों पर।
लेकिन दूसरी ओर ANDRAGOGY देखें, वहाँ पे क्या है कि जो शिक्षार्थी है उसे देखिए जीवन के अनुभव का उपयोग नींव के रूप में करते हैं। प्रशिक्षक यानी कि इंस्ट्रक्टर मौजूदा ज्ञान का निर्माण करते हैं और विविध पृष्ठभूमि की समझ की आवश्यकता होती है। वयस्क प्रशिक्षक से सीखते हैं लेकिन दूसरे से भी। अब देखें यहाँ पे क्या है कि जो वयस्क है वो अपने इंस्ट्रक्टर से, वो प्रशिक्षक से सीखेंगे, लेकिन वो क्या करेंगे कि दूसरों से भी, अपने दूसरे जो साथी हैं उनसे भी सीख सकते हैं, बाहर से भी सीख सकते हैं, वो उनकी मर्जी है, है ना। तो पैडागॉगी में क्या है, पूरी तरह से टीचर के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है। यहाँ पे क्या है कि इंस्ट्रक्टर से सीखने के बाद कहीं से भी सीख सकते हैं। जैसे आप देखिए PhD करते हैं तो आपको जो गाइड करने वाला दिया जाता है तो वो कई बार आपके सब्जेक्ट का होता ही नहीं है, लेकिन फिर आप क्या करते हैं कि आपका नॉलेज कहीं और से इकट्ठी करनी पड़ती है। इसलिए सीखने को एक प्रशिक्षक द्वारा निर्धारित किया जाता है और इसे एक तरह से अनुक्रमित किया जाता है जो तार्किक समझ में आता है। विषय सामग्री को इकाइयों में करके पढ़ाया जाता है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जब भी यहाँ पे स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं बच्चों को, तो वो क्या करते हैं कि कभी भी एक ही बार में पूरा लेसन नहीं पढ़ाते, वो क्या करते हैं कि उनको टुकड़ों में बांट देते हैं। जैसे मान लीजिए 10 पेज का लेसन उन्हें वो दो दो करके रोज़ पढ़ा देंगे कि ताकि बच्चों के समझ में आए। लेकिन यहाँ पे क्या है ANDRAGOGY में कि सीखना स्वयं द्वारा निर्धारित होता है। शिक्षार्थी एक समस्या को देखते हैं और समस्या के आसपास, समाधान के आसपास विषयों को व्यवस्थित करते हैं। यहाँ पे क्या है कि आपके पास कोई अच्छा ऐसा नहीं है, आप देखिए जितना मर्जी अपनी मर्जी से पढ़ सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। चाहे आप एक ही बार में पूरा शिक्षण योग्यता की Teaching Aptitude खत्म कर सकते हैं। शिक्षार्थी माता पिता और शिक्षकों जैसे बाहरी स्रोतों से प्रेरित होते हैं। विषय पास या फेल ग्रेड द्वारा पूरा किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो शिक्षार्थी है वो माता पिता के ऊपर डिपेंड करते हैं, शिक्षकों जैसे बाहरी स्रोतों पर डिपेंड करते हैं, निर्भर करते हैं या प्रेरित होते हैं, है ना। शिक्षार्थी के ऊपर किसका प्रभाव होता है? टीचरों का, शिक्षकों का और माता पिता का। और जब भी वो पास फेल होते हैं वो ग्रेड उनको मिलता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, शिक्षार्थी आंतरिक साधनों से प्रेरित होते हैं, जैसे आत्मसम्मान, जीवन की गुणवत्ता, समस्या समाधान और मान्यता की खोज। शिक्षार्थी विषयों को निपुणता से पूरा करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि पैडागॉगी में क्या है कि जहाँ पे शिक्षार्थी के ऊपर प्रभाव है माता पिता से, माता पिता उनको समझाते हैं ना, शिक्षक उनसे समझाते हैं, उनसे प्रेरित होते हैं। लेकिन ANDRAGOGY में क्या है, शिक्षार्थी अंदर से प्रेरित होते हैं, उनको आत्मसम्मान लगता है, उनको लगता है कि मैंने जो मेरे साथी थे वो तो बहुत अच्छी जॉब पे लग गए, वो तो टीचर लग गए, अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं भी अच्छे से बनूंगा, टीचर बनूंगा ना, वो चीज़। तो जीवन की गुणवत्ता, अपना जीवन सुधारने के लिए, समस्या को समाधान करने के लिए ये सारी ही चीज़ें इसमें आती हैं। तो इन शॉर्ट अब अगर हम बात करें तो शैक्षणिक दृष्टिकोण क्या है कि छोटे बच्चों को पढ़ाना, और ANDRAGOGY दृष्टिकोण क्या है कि बड़े बच्चों को पढ़ाना। तो ये था आज का लेक्चर। सो फ्रेंड्स, अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए। और अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है paper 1 paper 2 के लिए, तो अभी आप हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको सारी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। आपको मैं फिर से बता दूं, वीडियो आपके लिए फ्री है, आपको वीडियो देखना पड़ेगा फ्री में, लेकिन अगर आपको नोट चाहिए वो फ्री नहीं है, उसके लिए आपको पेड कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा। आप हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप कर सकते हैं। So wish you all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।